दोस्तों सांथियों आपने इस कुरोना काल में बहुत से अच्छी और बुरी बाते सुनेंगी अधिकतर बात में आपने जिक्र सुना होगा रोप प्रतिरुदक समता या इमिनिटी का तो निश्कर से निकाला गया जितने भी वाइरस मंदी बिमारियां हैं उनके लिए अगर आपकी रोप प्रतिरुदक समता अथ्वा इमिनिटी स्ट्रॉंग है तो आपको ये बिमारियां कुछ भी नुक्सान नहीं पहुंचा सकती हैं तो इसके लिए कुदरत ने भगवान में हमको बहुत से जड़ी बूटिया नवाजी हैं और हमारे अच्छी बात है हमारे भारती सेत्र में ये सारी इमिनिटी बूश्टर आसनी से मिलते हैं मेरे एक परिचित हैं डक्टर मनूज काला कूटी उन्होंने सब कुछ अपने प्रिशच का एक बड़े संस्तान में कहीं काम करते थे वो छोड़के उन्होंने अपना अन्भो इन जड़ी बूटियों के लिए समर्पित कर दिया अभी वो सौरी हरवल्स के नाम से अपना प्रिश्टान चला रहे हैं जिसमें वो अपने सोत और अन्भो के आधार पर बड़े अच्चे-चे इमिनिटी बूस्टर जैसे इसमें नौनी का जूस है आमली का जूस है अश्टो गंदा और भी बहुत सी चीजों का है वो सब तयार कर रहे हैं मैं मैंने खुद नौनी का जूस मैंने पिया है इसके लाव उनके और फिर बट्रुक्त होने को माकी जो पिंपल्स वरा होती हैं चाहिया होती हैं सेंपू है सारा अब सब कुछ आयरुबेद पर आधारिक इनने बनाया है यह सब एकदम वो अहानी रहित हैं आप इनको बगेर किसी डर के भाई की इनको यूज कर सचते हो और जो इम्मिनिटी बूस्टर है निश्चित तोर पर आप इनको एक मेहने अगर पियोगे आपको शरीर की इस फूर्थी और ताजगी से खुदी पता लग जाएगा तो मैं आपको रिकमंड करता हूँ और जो सौरी हर्वल्स की प्रोडिक्टे हैं आप मार्केट में जो बड़ी बड़ी जैसे हिमालिया प्रोडिक्टे है या पतंजली के हैं बिल्कुल इनकी और इनकी गुर्वात्ता में मैं निश्चित तौर पर कह सकता हूँ कहीं पर भी कोई फरक नहीं है और दाम अगर पाएंगे तो आप बिवस हो जाएंगे इन सब को लेने के लिए और खुद जो डोक्टर काला कोटी है आपको कोई सलहा परामस लेनी है आप उनसे भी ले सकते हैं मैं यहाँ पर उनका एड्रेस उगरा सब माँ आपको भीज दूँगा तो अच्छा है उनकी ज्यान का उनकी कौसल का फाइदा आप लोग भी उठाईए अपने इम्मिनिट काला कोटी खुदी कहते हैं मैं किसी को जोर नहीं देता लेने के लिए लेक दिन एक बार भी जो प्रोड़क्ट इस्तेमाल करेगा वो इनका मुरीद हो जाएगा और इनका ब्योहार भी बहुत बढ़िया है आपको कुछ जानतारी चाहिए तो वो भी नहीं से मिल सकती है न